हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma जी की विद आकांक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। भारतीय अर्थव्यवस्था में मध्य प्रदेश की वर्तमान स्थिति आज हम पढ़ने वाले हैं। ये हमारे mppsc prelims 2024 की जो p series चल रही है उसका 26वां भाग है। इसके पहले हम 25 भाग कर चुके हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सीरीज़ है और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो है, क्योंकि नए सिलेबस है, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको थ्योरी पहले पढ़ना पड़ेगा, उसी के बाद आप एमसीक्यू लगाएंगे। इसी कारण मैंने पहले थ्योरी नोट्स पहले प्रिपेयर किए हैं। बहुत ही शानदार तरीके से ये नोट्स तैयार किए गए हैं। और unit-6, unit-5 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नए टॉपिक जोड़े गए हैं तो यहाँ से प्रश्न बनना ही बनना है बहुत सारे, तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। आज हम करने वाले हैं जो हमारा unit-6 का पहला ही टॉपिक है, भारतीय अर्थव्यवस्था में वर्तमान स्थिति। बहुत अच्छे से एक एक फैक्ट पढ़ लीजिएगा। इसमें जो नया डाटा है वो इसमें समाहित हो जाएगा। भारतीय अर्थव्यवस्था में जो हमारे मध्य प्रदेश का ऐसे ऐसे, अ, जो ऐसे ऐसे घटक जो अर्थव्यवस्था में योगदान देते हैं वो यहाँ पर आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा जो आपको प्रीलिम्स के नोट्स मिलेंगे उसका फ्रंट पेज है unit-6 का, इसी में से ही मैं करा रही हूँ। इस प्रकार से ये इंडेक्स मिलेगा, इंडेक्स में ये सभी टॉपिक आपके कवर रहेंगे जो कि सिलेबस में वही नोट्स में रहेंगे। ये नोट्स है, नोट्स का रिव्यू भी यही है आपको, जो आपको नोट्स में मिलेगा वही आपको वीडियो में उसी से ही मैं पढ़ा रही हूँ। तो भारतीय अर्थव्यवस्था में मध्य प्रदेश की वर्तमान स्थिति में सबसे पहले हम आपको प्रति व्यक्ति आय के बारे में पढ़ेंगे। तो प्रति व्यक्ति आय मध्य प्रदेश की कितनी है और भारत की कितनी है ये भी साथ में पढ़ते जाएंगे, ताकि आपको भारत की अर्थव्यवस्था की स्थिति जो पूछी है नीचे टॉपिक में वो भी आपका, अ, कवर होता रहे। तो मध्य प्रदेश की जो प्रति व्यक्ति आय, एक होता है प्रचलित भाव और एक होता है स्थिर भाव। स्थिर भाव जो है 2011-12 को आधार मान के, अ, लिया जाता है। तो प्रचलित भाव में प्रति व्यक्ति आय कितनी है मध्य प्रदेश की, 1,40,583 है। और बात की जाए कि, अ, भारत की कितनी है तो भारत की 1,70,620 है, ये भारत की है। और मध्य प्रदेश की कितनी है, 1,40,583। इसके बाद बैंकिंग की बात की जाए, क्योंकि बैंकिंग भी अर्थव्यवस्था में ही आता है, तो प्रति लाख जनसंख्या पर, प्रति लाख मध्य प्रदेश की हर लाख जनसंख्या, हर एक लाख जनसंख्या पर जो वाणिज्यिक बैंक हैं वो 10 हैं और भारत में कितने हैं, 12 हैं। मध्य प्रदेश में कितने हैं, 10 हैं और भारत में कितने हैं, 12 है। प्रति व्यक्ति जमा राशि की अगर बात की जाए तो प्रति व्यक्ति जमा राशि मध्य प्रदेश में 70,281 है और भारत में 1,40,492 है। ऋण जमा अनुपात के बारे में बात की जाए कि मध्य प्रदेश में ऋण जमा अनुपात कितना है, तो मध्य प्रदेश में 67.4% है और भारत में कितना है, बहत्तर, भारत में 71.9% है। ये ऋण जमा, ऋण जमा अनुपात है मध्य प्रदेश में 67.4 और भारत में 71.9% है। जीवनांक की अगर बात की जाए बा-, कितनी है, तो जन्म दर, जीवनांक में जन्म दर, मृत्यु दर और शिशु मृत्यु दर आ जाता है। तो जन्म दर मध्य प्रदेश में 24.1 है और भारत में 19.5 है। मृत्यु दर मध्य प्रदेश में 6.5 है और भारत में 6 है। ये जो जन्म दर और मृत्यु दर लिया जाता है जो आंकड़ा वो प्रति हज़ार व्यक्ति पर लिया जाता है। इसके बाद शिशु मृत्यु दर की बात की जाए तो शिशु मृत्यु दर मध्य प्रदेश में तैंतालीस है और भारत में अट्ठाईस है। तो ये पूरा जीवनांक आपको याद रखना है। ऊपर मैंने जो बैंकिंग वाला बताया है वो भी याद रखना है और प्रति व्यक्ति बाई भी आय भी आपको याद रखना है। इसका डाटा का रिवीजन भी आपको हमारे नोट्स में लास्ट में मिलेगा, तो आप रिवीजन भी कर सकते हैं। इसके बाद पवन ऊर्जा की बात की जाए तो पवन ऊर्जा मध्य प्रदेश में पंद्रह हज़ार चार सौ चार मेगावाट है, भारत में छः लाख पंचानवे हज़ार पाँच सौ नौ मेगावाट है। सौर ऊर्जा की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में इकसठ हज़ार छः सौ साठ मेगावाट है और भारत में सात लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ नब्बे मेगावाट है। बायोमास ऊर्जा की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में तेरह सौ चौंसठ मेगावाट है और भारत में सत्रह हज़ार पाँच सौ अड़तीस मेगावाट है। प्रदेश में जो समेकित ऊर्जा क्षमता है, मतलब टोटल सब कुछ मिला के, परंपरागत अपरंपरागत सबको मिला के अठारह हज़ार मेगावाट है। इम्पोर्टेंट क्या है कि भारत सरकार ने अभी दो हज़ार सत्रह सत्तर तक नेट जीरो एमिशन लक्ष्य रखा है। मतलब 2070 तक जो उत्सर्जन होता है, जो खतरनाक गैसें होती हैं, हानिकारक गैसें होती हैं, उनका जो एमिशन है उसका लक्ष्य रखा है जीरो, मतलब 2070 तक जीरो एमिशन लक्ष्य रखना है। दूध उत्पादन की बात की जाए तो मध्य प्रदेश का तेरह तीसरा स्थान है। विद्युत क्षमता जो मध्य प्रदेश में है वो बढ़कर इक्कीस हज़ार चार सौ इक्यावन मेगावाट हो गई है। ये जो जितने भी फैक्ट है, ये डाटा जो है वो मध्य प्रदेश की आपको वर्तमान स्थिति के बारे में बताता है। ये सभी फैक्ट आपको अच्छे से याद कर लेना है। मेरे जो नोट्स हैं वो हैंड रिटन लाने का यही है कि आप लोगों को ईजी फॉर्म में नोट्स मिलते रहे। इसके आगे मैं और रिव्यू आपको बता देती हूँ, पहले हम ये टॉपिक कंप्लीट कर लें। तो विद्युत क्षमता बढ़कर कितनी हो गई है, इक्कीस हज़ार चार सौ इक्यावन मेगावाट हो गई है। और 2070 तक नेट जीरो एमिशन लक्ष्य भारत सरकार ने रखा है और दूध उत्पादन में मध्य प्रदेश का तीसरा स्थान है। इसके बाद अगर साक्षरता की बात की जाए तो 2011 के अकॉर्डिंग अगर साक्षरता देखी जाए तो मध्य प्रदेश की उनहत्तर दशमलव तीन है और भारत की तिहत्तर है। पुरुष की साक्षरता देखी जाए तो मध्य प्रदेश की अठहत्तर दशमलव सात है और जो भारत की है वो अस्सी दशमलव नौ है। महिला साक्षरता की बात की जाए तो भारत की उनसठ दशमलव दो है और महिलाओं की चौंसठ दशमलव छः है। तो ये पूरा साक्षरता का स्तर रहेगा। जीवन प्रत्याशा की अगर बात की जाए तो पुरुषों की जीवन प्रत्याशा छियासठ दशमलव सात सात जीरो है मध्य प्रदेश में, जो सबसे कम है पूरे भारत में, और महिलाओं की जीवन प्रत्याशा पैंसठ दशमलव दो है मध्य प्रदेश में। सर्वाधिक जीवन प्रत्याशा किसी की है तो वो है केरल की। भारत की जीवन प्रत्याशा है बहत्तर दशमलव छः, मतलब भा, जो भारत का व्यक्ति है या मध्य प्रदेश का व्यक्ति, औसत उसकी उम्र कितनी है, ये यहाँ पे जीवन प्रत्याशा में आता है। भारत में उनहत्तर दशमलव चार जीरो पुरुषों की जीवन प्रत्याशा है और महिलाओं की बहत्तर दशमलव सात जीरो है। मध्य प्रदेश में कितनी है, छियासठ दशमलव सात जीरो पुरुषों की है, जो पूरे भारत में सबसे कम है, और महिलाओं की पैंसठ दशमलव दो है।
छत्तीसगढ़ की जीवन प्रत्याशा सबसे कम है, ये याद रखिएगा। ये अगर पूछा जाए कि को भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी जीवन प्रत्याशा सबसे कम है, तो छत्तीसगढ़ की सबसे कम है और यूपी सेकेंड नंबर पर आता है। प्रजनन दर की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में उनसठ दशमलव एक जीरो प्रजनन दर है और भारत की साठ दशमलव जीरो आठ है। मध्य प्रदेश की स्थिति पूरी जानने के लिए यूनिट तीन से जनगणना वाला टॉपिक जरूर पढ़ें। ये मैंने इसलिए यहाँ पे लिख दिया है क्योंकि पूरी जनगणना की स्थिति अगर पढ़ लेंगे तो कोई भी फैक्ट इस तरह का आता है तो आप अच्छे से क्लियर कर पाएंगे। यूनिट थ्री में आपको जनगणना का पूरा टॉपिक मिल जाएगा। स्टार्टअप की बात की जाए तो स्टार्टअप रैंकिंग में मध्य प्रदेश को लीडर कैटेगरी में अवार्ड मिला है और इंदौर को स्टार्टअप सिटी भी घोषित किया है। खाद्यान्न की बात किया जाए तो मध्य प्रदेश में खाद्यान्न का दूसरे सबसे बड़ा उत्पादन, मतलब मध्य प्रदेश भारत में खाद्यान्न में दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा उत्पादन, सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है और, और जो सोयाबीन तिलहन में भी सबसे बड़ा उत्पादक है मध्य प्रदेश। जो वन्य प्राणी की बात की जाए तो 2021 की गिद्ध गणना में 9446 गिद्ध मध्य प्रदेश में है, जो भारत में सर्वाधिक हैं। वन्य प्राणियों में गिद्ध सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, कितने? 9446। मध्य प्रदेश में सात टाइगर रिजर्व हैं, 11 राष्ट्रीय उद्यान और 25 अभ्यारण्य। हाल ही में 11 नए अभ्यारण्य भी घोषित किए हैं, जिससे ये अभ्यारण्य की संख्या 36 हो जाएगी। वन आवरण की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य अगर कोई है तो वो है मध्य प्रदेश। रामसर साइट की बात की जाए तो अभी भारत में टोटल रामसर साइट भारत में 80 हो चुकी हैं और मध्य प्रदेश में बात की जाए तो मध्य प्रदेश में रामसर साइट चार हैं। कौन सी है? भोज, भोज है तो भोज को 2002 में बनाया गया था रामसर साइट। सिरपुर तालाब को 2022 में बनाया गया था इंदौर में। यशवंत सागर को भी 2022 में बनाया गया इंदौर में। और सांख्य सागर झील जो है वो शिवपुरी में है, इसको भी 2022 में घोषित किया था। मध्य प्रदेश से तीन स्थल जो थे वो आ, जो रामसर साइट में शामिल थे, आर्द्र भूमि स्थल जो होते हैं रामसर साइट। दो उन्नीस सौ इकहत्तर में ये एक सम्मेलन हुआ था रामसर सम्मेलन, जिसको रामसर कन्वेंशन के नाम से जानते हैं। उसमें ये रामसर साइट को जितने भी विश्व के आर्द्र भूमि स्थल थे उनको धरोहर के रूप में संरक्षित करने के लिए इनको बनाया गया। मध्य प्रदेश से चार हैं और भारत से अस्सी हैं। वन की बात की जाए तो बालाघाट में सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं और उज्जैन में सबसे कम पाए जाते हैं। अगला फैक्ट देखते हैं। अगला फैक्ट करने से पहले फ्रेंड्स, ये हमारे mppsc prelims के नोट्स हैं, आप देख सकते हैं। ये टोटल आपको दस बुकलेट इसमें दी जाती हैं। बहुत ही इजी लैंग्वेज में तैयार किए हुए नोट्स हैं। आप देख सकते हैं जिस जिस तरह से मैं आपको जिस पीडीएफ से पढ़ा रही हूँ वो इन्हीं में इसी में से लिया गया है। ये जो unit-6 की बुकलेट है इसमें से मैं आपको पढ़ा रही हूँ। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में इनको तैयार किया गया। देख सकते हैं ये ये एक रिवीजन रिव्यू के लिए आपको एक पेज डाला हुआ है। इस तरह से रिवीजन पॉइंट दिए हुए हैं, जैसे ऋग्वेद के बारे में सब कुछ एक में दिया है, कौन उपवेद है इसमें ऋग्वेद में, उपनिषद कौन है, ब्राह्मण कौन है, सूक्त कितने हैं, अध्येता कौन होते हैं, ऐसे यजुर्वेद, सामवेद, ऐसे ही पूरे रिव्यू बना। इस तरह के मैप का यूज़, हैंड रिटन मैप का यूज़ किया हुआ है, जिससे कि आपको कहाँ पे कौन सी चीज़ है पढ़ने में बहुत आसानी रहती है।
ये देख सकते हैं कुछ पेजेस के जो प्रिंट होके जो फ़ोटोज़ आए थे वो मैं आपको बता रही हूँ। इस तरह से, इस तरह से नोट्स, इस तरह से फ्लो चार्ट का यूज़ किया गया, इस तरह से हैंड रिटर्न है। जैसे ये आत्मनिर्भर स्तंभ है तो ये इस प्रकार से ये किया गया है, ये देख सकते हैं इस तरह से पूरी बुक है। तो अगर आप हमारे नोट्स मंगाना चाहते हैं तो मैं व्हाट्सअप नंबर आपको दे देती हूँ, उस व्हाट्स उस पर नंबर पर व्हाट्सअप करके ये नंबर दिया हुआ है, आप बता सकते हैं। शुरू के 25 लोगों को डिस्काउंट दिया गया था जिसमें चार्ज बाईस सौ निन्यानवे रखा था। 25 लोग हो चुके हैं, अभी जो चार्ज है वो सत्ताईस सौ निन्यानवे है। कोई भी जो भी अपना नोट्स बुकिंग कराना चाहते हैं करा सकते हैं। सात से दस वर्किंग डेज़ में आपके यहाँ पहुँच जाएंगे। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में ये नोट्स हैं, आप समझ सकते हैं, देख सकते हैं। करंट डाटा का पूरा फुल यूज़ किया हुआ है, फॉन्ट को बड़े बड़े रखा गया है ताकि आपको पढ़ने में अच्छा रखे। हर चीज़ की टेबल बनाई गई है, टेबल फॉर्म में भी याद करने की कोशिश करवाई गई। साथ में एक व्हाट्सअप का ग्रुप भी मिलेगा, उस व्हाट्सअप के ग्रुप में रोज़ मेरे आपको देखा होगा, रोज़ रात को एक डेली करंट अफेयर्स का वीडियो आता है चैनल पर, तो उसकी पीडीएफ दी जाएगी। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स की भी पीडीएफ उस ग्रुप में दी जाएगी। करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हो चाहे स्टैटिक क्वेश्चन हो, कोई भी हमको लगता है कि ये आपको पढ़ना चाहिए नोट्स के अलावा, तो हम उस ग्रुप में प्रोवाइड कराते हैं। ग्रुप केवल उन्हीं लोगों को मिलता है जो हमारे नोट्स परचेस करते हैं। तो जैसे ही आप पेमेंट करते हैं और अपना एड्रेस भेजते हैं, हम आपको उस ग्रुप में ऐड कर लेते हैं और ग्रुप में आपकी तैयारी ऑलरेडी स्टार्ट हो जाती है। चलिए अगला फैक्ट पढ़ते हैं हम। अगला है राष्ट्रीय उपलब्धि इंडेक्स। राष्ट्रीय उपलब्धि इंडेक्स 2021 में मध्य प्रदेश को पांचवा स्थान मिला था और इंडिया जो इनोवेशन इंडेक्स है उसमें मध्य प्रदेश को तेरहवां नंबर मिला था और कर्नाटक को प्रथम मिला था। खाद्य सुरक्षा अधिनियम की रैंकिंग देखें 2023 में तो मध्य प्रदेश को चौथा स्थान मिला और उड़ीसा को प्रथम स्थान मिला था। स्वच्छ अवार्ड की बात करें तो इंदौर लगातार सातवीं बार सबसे स्वच्छ शहर बना है। भोपाल को देश की स्वच्छ राजधानी का पुरस्कार मिला है। महू को देश का सबसे स्वच्छ छावनी बोर्ड का अवार्ड मिला है और देश का पांचवा सबसे स्वच्छ भोपाल बना। इसके अलावा इस प्रदेश की दृष्टि से देखा जाए तो मध्य प्रदेश जो है वो दूसरा प्रदेश स्तर पर दूसरा सबसे स्वच्छ शहर है और महाराष्ट्र इसमें प्रथम है, छत्तीसगढ़ तृतीय है। लोक सेवा गारंटी अधिनियम के क्रियान्वयन में बुरहानपुर को प्रथम मिला है। देश में प्रथम की बात की जाए तो जल शक्ति मंत्रालय के जल जीवन मिशन के अंतर्गत सात बड़े राज्यों में मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान मिला है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना में भी मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान मिला है। अनाजों की किस्मों की मैपिंग में मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान मिला है। लैंड रिकॉर्ड सर्विस इंडेक्स में मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान मिला है। पथ विक्रेताओं को ब्याज मुक्त ऋण देने में भी मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान मिला है। मध्य प्रदेश में सड़कों का निर्माण चार लाख किलोमीटर से अधिक हो गया है। मध्य प्रदेश में छः हवाई अड्डे हैं, भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर। जो रीवा है वो बन रहा है, टोटल पाँच वैसे हैं और पाँच बन चुके हैं और रीवा अभी बन रहा है, तो टोटल इसमें छः हवाई अड्डे हो जाएंगे। और मध्य प्रदेश में चवालीस राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, बीस रेलवे जंक्शन हैं और रेलवे ट्रैक की लंबाई एक सौ इक्यावन सौ पचास है। ये दो राष्ट्रीय राजमार्ग अभी हाल ही में और बढ़ गए हैं, तो ये टोटल अब छियालीस राष्ट्रीय राजमार्ग हो गए हैं, ये भी याद रखिएगा।
इसके अलावा मध्य प्रदेश में कुछ नई योजना भी चलाई जा रही हैं। भगवान बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना चलाई गई है, जिसकी गत, जिसकी गतिविधि में लगभग एक से पचास लाख रुपए इसमें दिए जाएँगे। ओमकारेश्वर में आदि शंकराचार्य की 108 फीट ऊँची बहुधातु की भव्य प्रतिमा बनाई जा रही है और वेदांत संग्रहालय की स्थापना 2200 करोड़ की लागत से की जा रही है। रानी कमलापति स्टेशन पर भी 500 करोड़ का निवेश मध्य प्रदेश में किया है। प्रधानमंत्री द्वारा भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए मध्य प्रदेश द्वारा 550 बिलियन डॉलर का योगदान देने का लक्ष्य तय किया है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिएगा किसी मेंस के लिए भी ये डाटा इंपॉर्टेंट है और आपके प्रीलिम्स के लिए भी। स्थिर कीमतों पर 2022-23 पर आधारित प्रदेश का जो जीएसडीपी है वो सात दशमलव जीरो छः प्रतिशत बढ़ा है। स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय 2011-12 से बढ़कर कितनी हो गई है? पैंसठ हज़ार तेईस हो गई है और सत्तर प्रतिशत इसने वृद्धि की है। प्रति व्यक्ति आय में विगत वर्ष मतलब पिछले वर्ष की तुलना में कितनी वृद्धि हुई है? पाँच दशमलव छः सात हुई है। भगवान बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना आरंभ की गई, इसमें रोजगार के लिए 200 युवा जो है वो जापान जाएँगे, ये भी इम्पोर्टेंट है। Sant Shiromani Ravidas global school park कहाँ बन रहा है? भोपाल में बन रहा है और इसमें 6000 लोगों को प्रशिक्षित किया जाएगा। 2017 में इसकी नींव रखी गई थी और 2022 में इसका नाम रविदास जयंती के अवसर पर फरवरी में रविदास, शिरोमणि रविदास कर दिया था। भोपाल के नाथू बरखेड़ा में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स बन रहा है। सीएम राइज योजना के प्रथम चरण में स्कूल विभाग द्वारा तीन सौ तिहत्तर स्कूल विकसित होंगे, जिससे रोजगार भी विकसित होगा। ग्लोबल स्पेस जो इन्वेस्टर समिट हुई थी 2023 में, उसमें पंद्रह लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ करोड़ से अधिक का निवेश किया है। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में 10 देश शामिल हुए थे। संत रविदास महाकुंभ कहाँ पे हुआ था? सागर में हुआ था, 100 करोड़ की लागत से। एयर वेंटिलेटेड फ्लावर डैम कहाँ बन रहा है? भोपाल में। कितनी लागत से? एक सौ अस्सी दशमलव पाँच एक लागत से। नर्मदा प्रगति पर, जिसकी लंबाई 904 किलोमीटर है, नर्मदा के समांतर बन गया है। सिंचाई सुविधाओं के विस्तार के लिए ग्यारह हजार उनचास करोड़ रुपए दिए गए हैं। विंध्य एक्सप्रेस वे कहाँ से कहाँ तक बनाई गई है? भोपाल से सिंगरौली तक। मध्य प्रदेश सरकार ने 2025 तक कितने लाख हेक्टेयर भूमि को सिंचित करने का लक्ष्य रखा है? देखो, वर्तमान में सैंतालीस लाख हेक्टेयर है और जिसको कितना करने का लक्ष्य रखा है? पैंसठ। जल जीवन मिशन के तहत एक करोड़ बाईस लाख परिवारों को 2024 तक नल का पानी पहुंचाया जाएगा। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मेरे व्हाट्सएप Telegram group से जरूर जुड़ जाइएगा, वहां आपको इंपॉर्टेंट अपडेट मिलता रहेगा। G.k with akanksha sharma के नाम से भी एक ग्रुप बनाया है। इसके अलावा अगर आपने मुझे व्हाट्सएप नहीं, अपना नंबर सेव नहीं कराया है, six two six zero one nine zero nine double four पर अपना नंबर मुझे सेव करा दीजिए। यहाँ भी आपको इंपॉर्टेंट अपडेट मिलते रहेंगे मेरे स्टेटस के थ्रू। नोट्स जिस तरह से मैं आपको पढ़ा रही हूँ, नोट्स ज़रूर परचेज़ कीजिए, बहुत ही शानदार ईजी लैंग्वेज के ये नोट्स हैं।
और अभी आपको बहुत ही कम रेट पर ये दिए जा रहे हैं। मेंस के नोट्स प्रिपेयर हो रहे हैं, जल्दी ही न्यू सिलेबस के मेंस के नोट्स भी आप लोगों के लिए उपलब्ध होंगे। चौबीस सौ चवालीस मेगावाट बिजली पवन ऊर्जा और चौबीस सौ बावन मेगावाट सौर ऊर्जा तैयार हो रही है। सिंगरौली में माइनिंग इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना हुई है। माइनिंग से कुल रेवेन्यू में सैंतीस प्रतिशत हिस्सा सिंगरौली का। माइनिंग से याद आया, अभी मध्य प्रदेश को सर्वाधिक माइनिंग का रिकॉर्ड भी आ, मिला है। मध्य प्रदेश में उद्योग लगाने के लिए तीन साल तक किसी भी कानूनी अनुमति की आवश्यकता नहीं होगी। अगर आपको उद्योग लगाना है तो कोई भी कानूनी अनुमति आपको नहीं लेना होगी शुरू के तीन साल, जब तक आपका उद्योग अच्छे तरह विकसित नहीं हो जाता। प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना में दस सौ चौहत्तर अनुसूचित जाति बहुल ग्राम का चयन किया गया है। नशा मुक्ति अभियान में दतिया प्रथम है दो सौ बहत्तर जिलों में। बजट 2023-24 में 1000 करोड़ के सोशल इम्पैक्ट जारी करने की घोषणा की है। तीन सौ अट्ठावन करोड़ का दिव्य वनवासी रामलोक का निर्माण कहाँ होगा? चित्रकूट में। नगर निगम इंदौर द्वारा इंदौर ग्रीन बॉन्ड से दो सौ चौवालीस करोड़ रुपए की राशि जुटाई। 2030 तक मलेरिया व फाइलेरिया उन्मूलन करने का लक्ष्य रखा है, ये भी इम्पोर्टेंट है। और दो तक सिकल सेल एनीमिया उन्मूलित करने का लक्ष्य और क्षय रोग को कब तक उन्मूलन करने का लक्ष्य 2025 तक। देश का पहला ग्रामीण मल कीचड़ प्रबंधन इकाई कहाँ बना है? इंदौर में। खेलों के लिए कितना रुपए फाइनेंस मतलब बजट पास हुआ था 2023 में? 730 करोड़ रुपए। मुख्यमंत्री हेल्पलाइन नंबर के तहत 2014 से 2023 की अवधि में कितने शिकायतें दर्ज की गई? दो करोड़ पचास, पाँच लाख से अधिक शिकायतें दर्ज की गई हैं और जिसमें से अंठानवे दशमलव आठ प्रतिशत का निराकरण किया गया। लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2010 को पारित करने वाला देश का प्रथम राज्य मध्य प्रदेश बन गया है। 2023 तक इसमें छः सौ छियानवे सेवा अधिसूचित हो चुकी हैं। जनवरी 2023 तक मध्य प्रदेश के विभिन्न विभागों के लगभग पाँच दशमलव आठ लाख कर्मचारी ई दक्ष केंद्रों के माध्यम से लाभान्वित हो रहे हैं। वर्तमान में दो हज़ार बावन एंबुलेंस मध्य प्रदेश में संचालित हैं। 2018 से 2020 में मृत्यु दर घटकर कितनी हो गई है? एक सौ तिहत्तर हो गई है। बाल मृत्यु दर कितनी हो गई है? इकतालीस दशमलव तीन प्रति हज़ार। और गंभीर कुपोषण बारह दशमलव छः था पहले, जो कम होकर छः दशमलव पाँच हो गया है, जो मध्य प्रदेश के लिए अच्छी स्थिति है, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है। मध्य प्रदेश में दस दशमलव अट्ठासी हज़ार हेल्थ व वेलनेस केंद्र संचालित हैं। पाँच सौ बासठ आयुष हेल्थ व वेलनेस केंद्र का संचालन किया जा रहा है। गाँव की बेटी योजना में स्नातक पाठ्यक्रम के लिए पाँच सौ रुपये महीने का भुगतान किया जाएगा। 2022-23 में तेईस हज़ार दो सौ उनहत्तर छात्राओं को लाभ दिया जा रहा है। 207 आबादी कस्तूरबा गांधी कन्या महाविद्यालय और 324 अन्य कन्या छात्रावास स्थापित किए गए हैं। साक्षर महिलाओं का अनुपात पैंसठ दशमलव चार हो गया है, जो पहले चौवालीस दशमलव चार था। 2022 में पंचायत आम निर्वाचन में स्व सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं में सत्रह हजार महिलाएँ चुनाव जीती।
मध्य प्रदेश में 601 अटल टिंकरिंग लैब्स हैं और 145 इसमें जनजाति बाहुल्य क्षेत्रों में। 2027 तक नवीनीकरणीय ऊर्जा 2000 मेगावाट की जाएगी। 2003 से 2022 तक जो सड़कों का उन्नयन है वो चवालीस हज़ार किलोमीटर से चार लाख किलोमीटर से अधिक हो गया है। ग्वालियर झांसी मनगवा यूपी बॉर्डर, ग्वालियर झांसी पे एन एच पचहत्तर और मनगवा यूपी बॉर्डर पे एन एच सत्ताईस और Seoni Maharashtra border N H seven को बेहतर कनेक्टिविटी के साथ विकसित किया। मेट्रो रेल का कार्य भी भोपाल इंदौर प्रगति पर है, इसकी लागत लगभग चौदह हज़ार करोड़ है। ओमकारेश्वर में 600 मेगावाट का सौर ऊर्जा प्लांट तैयार किया गया है। 2027 तक नवीनीकरणीय ऊर्जा 20,000 मेगावाट करने का लक्ष्य है। मध्य प्रदेश में विद्युत क्षमता 2003 में बढ़कर 28,000 मेगावाट हो गई है, पाँच गुना बढ़ गई है। प्रति व्यक्ति बिजली की उपलब्धता भी 207 प्रतिशत बढ़ गई है और प्रति व्यक्ति बिजली की उपलब्धता बढ़कर कितनी हो गई है, ग्यारह सौ चौरासी दशमलव नौ किलोवाट पर आवर हो गई है। पर्यटकों की संख्या की बात की जाए तो 2022 तक 122 प्रतिशत पर्यटक बढ़े हैं और 2022 में अट्ठावन प्रतिशत पर्यटकों की वृद्धि हुई। पर्यटकों के पूर्ण पैकेज के रूप में 50 स्थलों का चयन किया गया है और 2017 से 2022 में निर्यात में भी वृद्धि हुई है। अप्रैल 2021 से 2022 की अवधि में 1560 करोड़ रुपए का निवेश हुआ है। 2021-22 में हीरे में, तांबे में और मैंगनीज में मध्य प्रदेश प्रथम आया है। ये सब हम मध्य प्रदेश की स्थिति पढ़ रहे हैं, जो हमारा टॉपिक है, इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। जैसे ये क्वेश्चन अब पिछली बार पूछा गया था। रॉक फॉस्फेट चूना पत्थर के उत्पादन में मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर आया है, कोयले में तृतीय स्थान पर आया है। मत्स्य उत्पादन में वृद्धि पंद्रह दशमलव तीन नौ प्रतिशत हुई है। मध्य प्रदेश के तीन स्थल आर्द्रभूमि स्थल हैं, जो कि मैंने अभी पहले करवाया है। और 2022-23 में तीन सौ बावन दशमलव सात लाख टन गेहूँ का उत्पादन किया गया। धान का उत्पादन की बात की जाए तो तिरसठ तिरपन दशमलव दो लाख से ये एक सौ इकतीस लाख हो गया है। फसल क्षेत्र में वृद्धि पाँच दशमलव चार छः प्रतिशत हो गई है और फसलों के उत्पादन में जो पिछले वर्ष में चार दशमलव एक छः प्रतिशत वृद्धि दर्ज की थी, लेकिन अभी पाँच दशमलव चार छः हो गई है। 2023 को मिलेट वर्ष घोषित किया गया है और 2020 में ही कोदो कुटकी खेती सहायता योजना भी आरंभ की है। 2021-22 में 90 लाख से अधिक किसानों को फसलों को बीमा किया गया। प्रदेश में सिंचाई क्षमता पाँच सौ पिचासी प्रतिशत से अधिक हो गई है। सिंचाई क्षमता अभी मैंने बताया कि पैंसठ लाख हेक्टेयर करने का लक्ष्य वर्तमान में 45 है। स्व सहायता समूह में जो परिवार शामिल हैं वो लगभग चार लाख बीस हज़ार तीन सौ अड़तीस हैं और डिजिटल जिले बैतूल, इंदौर, विदिशा बन गए हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत लगभग तीन दशमलव आठ पाँच करोड़ बैंक के खाते खोले गए हैं। राष्ट्रीय औसत है प्राथमिकता क्षेत्र का चालीस प्रतिशत। कृषि को कुल ऋण मिला है बत्तीस दशमलव दो प्रतिशत और मध्य प्रदेश का कुल प्राथमिकता का हिस्सा है प्राथमिक क्षेत्र का उनसठ दशमलव इकतालीस।
कृषि ऋण में कितनी वृद्धि हुई है? तेरह दशमलव चार एक। एमएसएमई में वृद्धि हुई है तीस दशमलव दो दो। आरबीआई में चौवन कोषालय के आहरण खाते खोले जा चुके हैं। स्थिर कीमतों पर 2022-23 में प्रदेश का जीएसडीपी सात दशमलव जीरो छः बढ़ा है और प्रदेश का व्यय बजट भी चौदह प्रतिशत बढ़कर दो लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ पंद्रह करोड़ रुपए हो गया है। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार ये टॉपिक था। इसी प्रकार के टॉपिक आपको मिलेंगे हमारे नोट्स में और इसी प्रकार के फैक्ट्स सभी कवर हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये डिटेल में ये केवल स्थितियाँ थीं, पर्यटन के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में, शिक्षा के बारे में, कौशल के बारे में, अलग-अलग टॉपिक को डिस्क्राइब भी आपको आने वाले समय में वीडियो के थ्रू भी मिलेगा और नोट्स लेते हैं तो आपको बुक में मिलेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Okay friends, thank you.